अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम कैसे improper fraction को कन्वर्ट कर सकते हैं मिक्स नंबर में। जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे हमें ये improper fraction गिवन है और हमें कहा है कि हमने इसको मिक्स नंबर में कन्वर्ट करना है। तो हमने क्या करना है, सिंपल जो हमारा न्यूमरेटर है उसको हमने इस तरह से डिवीज़न के अंदर रखना है और जो डिनोमिनेटर है उससे डिवाइड कर देना है। अब हमने देखना है क्या फाइव के टेबल पे सेवन आता है, तो नहीं आता तो छोटा नंबर क्या आएगा, फाइव वन ज़ा फाइव, सेवन में से फाइव माइनस किए टू रिमाइंडर। तो अब हम इसको मिक्स फॉर्म में किस तरह से लिखेंगे कि जो हमारे पास ऊपर क्वोशंट आया होता है वो हमारा साइड पे होल नंबर बन जाता है, जो नीचे रिमाइंडर होता है वो न्यूमरेटर बन जाता है और जो नीचे न्यूमरे डिनोमिनेटर होता है वो नीचे ही रहता है। तो इस तरह से हम जो है मिक्स नंबर को सॉरी improper fraction को मिक्स नंबर में कन्वर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट देखें, जैसे इलेवन बाई एट दिया हुआ है तो हमने क्या करना है, इलेवन को ऊपर वाले नंबर को डिवीज़न के अंदर और नीचे वाले नंबर को डिवीज़न के बाहर रखना है। और अब हमने देखना है एट के टेबल पे इलेवन नहीं आता तो एट वन ज़ा एट करेंगे, तो वन में से एट माइनस नहीं होगा, कैरी लेंगे, इलेवन में से एट माइनस किए थ्री। तो अब हम इसको किस तरह, इस तरह से हमने लिखना है, पहले ये फिर ये फिर ये। देखिए वन साइड पे जो थ्री हमारा रिमाइंडर है वो न्यूमरेटर और जो डिनोमिनेटर था वो ऑलरेडी डिनोमिनेटर ही रहेगा। अब हम नेक्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं, सेवनटीन ओवर फोर, ये हमें improper fraction गिवन है, इसको भी हमने मिक्स में कन्वर्ट करना है। तो सेवनटीन डिवीज़न के अंदर, फोर डिवीज़न के बाहर, फोर के टेबल पे सेवनटीन नहीं आता तो इसके पास छोटा नंबर क्या आता है, सिक्सटीन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन कर देंगे, सेवन में सिक्स माइनस करेंगे वन रिमाइंडर आएगा, फोर हमारा जाएगा साइड पे, वन हमारा ऊपर और फोर ये जो साइड पे था नंबर वो हमारा नीचे आएगा, या जो हमारा डिनोमिनेटर है वो डिनोमिनेटर सेम ही रहता है। नेक्स्ट पार्ट करते हैं, फाइव डिवीज़न के अंदर जाएगा, फोर बाहर जाएगा, फोर वन ज़ा फोर, तो वन रिमाइंडर आ गया है, तो one into one by four हमारा जो है वो आंसर आ गया है। I hope आपको इन क्वेश्चंस की अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी बता सकते हैं कि आप नेक्स्ट जो है वो किस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं। अब मैं आपसे मिलूँगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।